इस मॉड्यूल में Sampling Error के कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे जी। मैं हमेशा सैंपल एक लार्जर पॉपुलेशन में से सिलेक्ट करता हूँ। इस स्लाइड पे अगर आप देखिए तो जो ऊपर एक सर्कल बना हुआ है जिसमें बहुत सारे लोग हैं तादाद में, इनमें से मैंने सैंपल ड्रॉ करना होता है। अच्छा, अब मैं इनमें से फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैंने इत्तफाक से रैंडमली कोई सैंपल ड्रॉ किया, सिंपल रैंडम तरीके से, और उसमें से ये लोग तीन आ गए जो ब्लू कलर में है और ये मेरे सैंपल में शामिल हो गए। अब कॉन्सेप्ट ऑफ पॉपुलेशन और सैंपल अगर मैं रिकॉल करूं तो देखें ये था कि रिप्रेजेंटेटिवनेस से मुराद ये होती है कि अगर मैं ये बात इन सेलेक्टेड लोगों से ना पूछता बल्कि अपनी पूरी पॉपुलेशन से ये बात पूछता तो जो उनकी राय का एवरेज होता वो वही होता जो इस सैंपल की राय का एवरेज है। दूसरे लफ्ज़ों में मैं इसको और आसान लफ्ज़ों में आपके सामने रखता हूँ। फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैंने कुछ अपने कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में लोगों से यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी सर्विसेज जो हैं उसके बारे में उनकी सेटिस्फेक्शन को चेक करना है। तो जितने स्टूडेंट हैं वो तमाम पॉपुलेशन है जो लाइब्रेरी यूज़ करते हैं। अब उनमें से मैंने उनको एक पॉपुलेशन में रखा और उनमें से कोई सैंपल ड्रॉ कर लिया। तो जो पहली दफ़ा मैंने रैंडमली सैंपल ड्रॉ करके let's say दस लोग निकाले या तीन लोग निकाले, जब जैसे स्लाइड में तो मैं यही कर लेता हूँ, तीन लोग निकाले। अब अगर मैं दोबारा उस पॉपुलेशन में से यही रैंडम सैम्पलिंग वाला प्रोसीजर अपनाऊं और फिर तीन लोग निकालूं तो मुमकिन है कि जो पहले तीन निकले थे उनमें से कोई भी उसमें शामिल ना हो, वो तीनों बिल्कुल नए लोग हों। और इसी तरह फिर उन तीसरी दफ़ा ड्रॉ करूं तो इम्कान है कि कोई एक आध मुश्तरक निकल आए लेकिन बाकी फिर डिफरेंट हों। सो हर दफ़ा आप रैंडमली सैंपल ड्रॉ करें उस पॉपुलेशन में से और ये इम्कान मौजूद है कि हर दफ़ा नए लोग निकल आए। अब स्टेटिस्टिकली इसको होना यूँ चाहिए कि मैं जो लोग मेरे सैंपल में तीन आए हैं उनसे जो मैंने लाइब्रेरी सर्विसेज पे राय ली, अगर उसका एवरेज निकालूं उनकी राय का तो वो उतना ही आना चाहिए जितना कि उस पूरी पॉपुलेशन से सर्वे कर लिया जाए तो उनका एवरेज आएगा। तब मैं कह सकता हूँ कि ये तीन लोगों ने जो डेटा दिया ये उस तमाम लोगों की राय को रिप्रेजेंट करता है जो पॉपुलेशन में शामिल थे।
लेकिन प्रैक्टिकली जब हम ऐसा करने की कोशिश करें और ये कैलकुलेशंस करके देखें तो इस बात का इम्कान बहुत कम होता है कि आपका सैंपल का मीन उतना ही आए जितना कि आपकी पॉपुलेशन का मीन आ रहा हो। सो आइडियली जो मैं एज्यूम करके चलता हूँ बाज़ दफ़ा वैसा नहीं होता। ऐसा हो तो रिप्रेजेंटेशन का हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अब इसके अलावा एक और जो फ़र्क मुश्किल होती है, सैंपल मैंने ए निकाला, सैंपल बी निकाला, सी, डी, तमाम तीन चार सैंपल निकाले उसी पॉपुलेशन में से, और उन तीनों चारों सैंपल्स के लोगों से जब वो क्वेश्चन फिल करवा के एवरेज निकाली तो उनके भी उसके ऊपर स्कोर बराबर नहीं आते। सैंपल वन का मीन सैंपल टू के मीन के बराबर नहीं आता, सैंपल टू का मीन सैंपल थ्री के मीन के बराबर नहीं आता। जब ऐसी सूरत हाल होती है तो इसका मतलब है अब जो रिजल्ट्स में फ़र्क आ रहा है, यानी मीन स्कोर में फ़र्क दो तरह से आ रहा है, एक पॉपुलेशन मीन और सैंपल मीन में फ़र्क, दूसरा मल्टीपल सैंपल्स के मीन्स में आपस में फ़र्क। ये इसकी वजह सैम्पलिंग का प्रोसीजर है। इसका मतलब है कि मेरे प्रोसेस में ये गुंजाइश थी कि सैंपल जो निकले वो हंड्रेड परसेंट रिप्रेजेंटेटिव नहीं होते, वो सैंपल आपस में इक्वल नहीं होते जिसको मैं एज्यूम कर रहा होता हूँ। सैंपल की सिलेक्शन की वजह से जो मीन में डिफरेंस आते हैं इनको आप कहते हैं कि ये Sampling Error है, ये सैम्पलिंग की वजह से मीन्स में एरर आ रहा है, सो ये Sampling Error कहलाता है। ठीक है, सो इसको दूर करने का तरीका क्या है? Sampling Error का कोई भी सिस्टमेटिक तरीका आपके पास नहीं है जिस पे जिससे आप इसको हल कर सकें। इसको हल करने का एक ही तरीका है जो स्लाइड में मैंने आपको फिगर्स में दिखाया हुआ है। आपका पॉपुलेशन में आप सैंपल साइज जितना छोटा रखेंगे Sampling Error उतना बड़ा होता जाएगा। इसके पीछे जनरल सा एक असूल है जी, सिंपल। आप देखें, वापस हम पिछली स्लाइड पे चलते हैं। ये जब मैंने पॉपुलेशन से ये सैंपल ड्रॉ किए जो स्लाइड पे नज़र आ रहे हैं, तो ये तीन तीन के सैंपल हैं। फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैं इसका साइज़ तीन की बजाय पॉपुलेशन उतनी ही रहती, लेकिन इनका साइज़ मैं छः छः कर दूं कि हर सैंपल में छः लोगों ने आना था, तो लोगों के रिपीट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यानी पहला जो छः का सैंपल लिया, जब दोबारा दूसरा सैंपल ड्रॉ करूंगा छः लोगों का, तो पहली दफ़ा जो लोग आए थे उनमें से कुछ लोग दूसरे में भी शामिल हो जाएंगे, इस बात का इम्कान ज़्यादा हो जाता है। आप जितना सैंपल साइज़ बड़ा करते जाते हैं, जो आप सैंपल ग्रुप निकाल रहे होते हैं मल्टीपल, उनके अंदर ओवरलैपिंग उतनी ज़्यादा होने का इम्कान हो जाता है। और जब ये ओवरलैपिंग ज़्यादा हो जाएगी तो इनके मीन स्कोर्स आपस में करीब आने का चांस बढ़ता जाता है। सो, एक सिंपल सा असूल आप अगर अपना लें Sampling Error को कम करने के लिए कि आप जब भी कंफ्यूज हों इसकी इसमें कि Sampling Error को कैसे मैनेज करना है, आप अपने सैंपल का साइज़ बड़ा कर दीजिए। इसके फिगर्स आपको मुख्तलिफ़ किताबों में लिखे हुए मिल जाते हैं कि आप कितना सैंपल ड्रॉ करें तो Sampling Error कितना रह जाता है। मिसाल के तौर पे अगर आप पैंतालीस सौ का सैंपल ड्रॉ कर लें किसी भी पॉपुलेशन में से, irrespective of population size, population एक लाख है या एक करोड़ है, आप उसमें से पैंतालीस सौ का सैंपल निकाल लें अगर, या इससे बड़ा सैंपल निकाल लें, तो Sampling Error जो है वो point zero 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 one के बराबर रह जाता है, एक फ्रैक्शन में रह जाता है एक परसेंट के। अगर आप सैंपल तीन हज़ार का निकालें तो Sampling Error आपका एक परसेंट हो जाता है। अगर आप सैंपल पंद्रह सौ का निकालें तो आपका Sampling Error जो है वो तीन परसेंट के करीब होता है। यानी क्या मतलब हुआ, जब मैं कहता हूँ कि आप तीन हज़ार का सैंपल निकालें, Sampling Error वन परसेंट का मतलब ये है कि आपके सैंपल मीन और पॉपुलेशन मीन में जो फ़र्क आ रहा होगा वो एक परसेंट के करीब रह जाता है। सो सैम्पलिंग की वजह से जो आपके रिजल्ट्स में ख़राबी पैदा हो रही है वो लेस देन अ परसेंट पे आ जाती है। और अगर मैं ये पंद्रह सौ का सैंपल ले लेता हूँ तो ये प्रोबेबिलिटी ऑफ एरर जो है ड्यू टू सैम्पलिंग वो तीन परसेंट है। यानी मैंने किसी भी पॉपुलेशन से पंद्रह सौ लोगों का सैंपल ड्रॉ किया तो उन पंद्रह सौ लोगों से जो फ़र्ज़ कर लें क्वेश्चनर फिल करवाया तो उनका जो मीन स्कोर आएगा वो मीन स्कोर और उस पॉपुलेशन सारी से अगर डाटा ले लेता तो उसका जो मीन आता, इन दोनों मीन्स के दरमियान जो फ़र्क होगा वो तीन परसेंट के करीब या उससे कम रह जाएगा। सो, आप देखिए सैम्पलिंग सैंपल साइज़ बड़ा किया पंद्रह सौ, तीन हज़ार, पैंतालीस सौ, तो पंद्रह सौ पे जो एरर तीन परसेंट था वो पैंतालीस सौ पे जाते जाते वो एक परसेंट से भी एक आधे परसेंट से करीब या एक परसेंट से भी बहुत नीचे आ जाता है। तो लिहाजा Sampling Error का भी हल यही है कि आप जब इसमें कंफ्यूज हों कि ये आपके डाटा को डिस्टॉर्ट ना करे, जनरलाइजेशंस को ख़राब ना करे, तो इसका हल यही है कि आप सैंपल साइज़ को बड़ा कर दीजिए, ये उससे कंट्रोल हो जाएगा।